नमस्कार, TV9 Rajasthan पर आज की INSIDE STORY के साथ मैं हूँ भविष्य त्यागी। rajasthan में कांग्रेस के भीतर sachinpilot के मन में जब असंतोष का ज्वालामुखी फटा तो जयपुर से लेकर दिल्ली तक असहजता की स्थिति बन गई। लेकिन अब चुनावों से ठीक पहले धीरे-धीरे सब कुछ शांत हो गया है। लेकिन दूसरी तरफ अब BJP में उसी तरह के असंतोष का एक ज्वालामुखी क्या वसुंधरा राजे के मन में भी फट रहा है? यह अपने आप में एक बड़ा सवाल है। वसुंधरा राजे क्या पार्टी से बगावत के संकेत खुले तौर पर अब दे रही हैं? यह भी बड़ा सवाल है। आने वाले चुनावों के लिए वसुंधरा राजे का रुख क्या होगा, यह भी अपने आप में एक सवाल है। क्या पार्टी की लाइन पर चलेंगी वसुंधरा राजे और शीर्ष नेतृत्व जो तय करेगा उसका सम्मान करेंगी, या फिर अपनी राहें खुद बनाने की तैयारी में वसुंधरा राजे नजर आ रही हैं? ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं? दरअसल 2 सितंबर से प्रदेश में BJP 4 चरणों में परिवर्तन यात्रा की शुरुआत कर रही है और इससे एक दिन पहले, ठीक एक दिन पहले वसुंधरा राजे ने एक सरप्राइज प्लान कर लिया है। वो सरप्राइज क्या है? वो सरप्राइज केवल हमारे आपके लिए नहीं बल्कि खुद की पार्टी के लिए भी है, BJP के लिए भी है और BJP के शीर्ष नेतृत्व के लिए भी है। दरअसल वसुंधरा राजे सिंधिया 1 सितंबर को धार्मिक यात्रा पर निकल रही हैं। यह धार्मिक यात्रा कई मंदिरों में, मंदिरों से होकर गुजरेगी। इसमें राजसमंद का चार, चार भुजा मंदिर भी होगा, नाथ द्वारा और बांसवाड़ा का त्रिपुरा सुंदरी मंदिर भी होगा। इन मंदिरों के दौरे पर 1 सितंबर को रहेंगी वसुंधरा राजे। अब सवाल यह उठ रहा है कि परिवर्तन यात्रा से ठीक पहले, और परिवर्तन यात्रा आप जैसा जानते हैं कि परिवर्तन यात्रा ही चारों चरणों में धार्मिक स्थलों से शुरू हो रही है, फिर अलग से धार्मिक यात्रा का प्लान, देवदर्शन के प्लान की जरूरत क्यों आन पड़ी? क्या इस धार्मिक यात्रा के जरिए एक बार फिर आला कमान को, BJP के शीर्ष नेतृत्व को अपने rajasthan में अपने सियासी कद का एहसास वसुंधरा राजे करा देना चाहती हैं? फिर से क्या वो दबाव बना, दबाव आला कमान पर यह बनाना चाहती हैं कि उनको पार्टी का चेहरा बनाकर आने वाले चुनावों में मैदान में उतरा जाए? अब देखिए, परिवर्तन यात्रा को लेकर जो चीजें चल रही थी उसमें यह कहा गया कि 4 बड़े नेता 4 दिशाओं में इन यात्राओं की अगुवाई करेंगे, लेकिन फिर अगुवाई या जिसको कहें कि वो लीड करने वाले थे, वो स्थिति अब बची नहीं। इसके अंदर की खबर यह है कि इन नेताओं के बीच यात्राओं को लेकर और किस यात्रा को लीड करना है इसको लेकर थोड़ी अनबन की स्थिति थी। वसुंधरा राजे को जो 2 सितंबर से यात्रा शुरू हो रही थी त्रिनेत्र मंदिर से, गणेश त्रिनेत्र मंदिर से, उसकी जिम्मेदारी सौंपी गई थी, लेकिन वो नहीं चाहती थी कि जो 2 सितंबर से यात्रा पूर्वी rajasthan में निकल रही है उसकी जिम्मेदारी वो संभाले, क्योंकि पूर्वी rajasthan में ईआरसीपी का मुद्दा बड़ा गर्म है और BJP से नाराजगी इस मुद्दे को लेकर, केंद्र सरकार से नाराजगी इस मुद्दे को लेकर बनी हुई है और वसुंधरा ये जानती हैं। और अगर वो वहां की यात्रा की जिम्मेदारी लेती तो शायद पूर्वी rajasthan में इस मुद्दे पर कहीं ना कहीं यात्रा को किसी विरोध का सामना करना पड़ सक, पड़ सकता था और इसी आशंका के चलते शायद ये नाराजगी वसुंधरा राजे के मन में रही होगी। और सूत्र ये बता रहे हैं सीपी जोशी साहब जिस यात्रा की, जिस चरण की यात्रा की अगुवाई या यूं कहें लीड जिसको करने जा रहे थे, वहां की जिम्मेदारी वसुंधरा जी चाहती थी, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। यही अनबन चल रही थी और इसी के चलते अभी जो स्थिति है केवल ये है कि यात्रा तो निकल रही है लेकिन लीड कौन करेगा इस पर संशय है। यात्रा के संयोजक अरुण चतुर्वेदी, अब पूरा जिम्मा उनके कंधों पर है किस तरह से ये यात्रा सफल हो। हालांकि बहत्तर जो हैं सभाएं इस पूरी यात्रा के दौरान होनी है BJP की। अब तमाम जो पार्टी के नेता हैं, बड़े नेता हैं, वो उसमें सभाओं को संबोधित भी करेंगे, लेकिन वसुंधरा राजे की धार्मिक यात्रा, फिर मैं वापस लौट रहा हूं, इसके क्या संकेत है? देखिए, ये जो यात्रा, धार्मिक यात्रा प्लान की है वसुंधरा राजे ने, ये उसी इलाकों से, उसी इलाकों में है जहां पर सीपी जोशी साहब को परिवर्तन यात्रा की अगुवाई करनी थी। अब ऐसे में क्या ठीक एक दिन पहले वसुंधरा राजे वहां पर अपनी या अपने नेतृत्व में बड़ी संख्या में भीड़ जुटाकर सीपी जोशी साहब या पार्टी को सीधे तौर पर टक्कर देकर अपने राजनीतिक कद का एहसास कराना चाहती हैं क्या? यह अपने आप में एक बड़ा सवाल। और वसुंधरा राजे की अब राहें सियासी तौर पर किस तरफ बढ़ रही हैं और क्या वसुंधरा राजे की ये देवदर्शन और धार्मिक यात्रा क्या BJP को अनकंफर्टेबल आने वाले चुनावों के लिए करने जा रही है? यह अपने आप में एक बड़ा सवाल है। सवाल कांग्रेस पार्टी और Sachinpilot को लेकर भी पूछे जा रहे थे। सवाल यह था कि क्या Sachinpilot इस बार टोंक से चुनाव लड़ेंगे कि नहीं लड़ेंगे? सवाल तो यह भी था कि या क्या वो विधानसभा चुनाव लड़ने जा रहे हैं कि नहीं लड़ने जा रहे हैं। इसके बाद सवाल यह भी आया कि क्या वो टोंक से चुनाव लड़ेंगे। इस पर संशय की स्थिति बनी तो कहा जाने लगा कि टोंक से न लड़ करके Sachinpilot मसूदा से चुनाव लड़ सकते हैं, जहां से उनके करीबी राकेश पारिक अभी सिटिंग एमएलए हैं। और मसूदा में ही आपको याद होगा अभी हाल ही में Sachinpilot ने किसान सम्मेलन को भी संबोधित किया था, लेकिन इन तमाम कयासों को पूरी तरह से खारिज कर दिया है टोंक के जिलाध्यक्ष रवि प्रसाद बैरवा के उस बयान में, जिन्होंने मौखिक तौर पर जिसमें उन्होंने दावा कर दिया है कि Sachinpilot टोंक से ही विधानसभा का चुनाव लड़ने जा रहे हैं। अब सवाल दोनों ही पार्टियों में चल रहे टिकट बंटवारे पर घमासान को लेकर। देखिए, कांग्रेस पार्टी में लगभग टिकट वितरण पर मंथन फाइनल दौर में पहुंच चुका है और इस महीने, अब जो ये महीना सितंबर का शुरू होने जा रहा है, लगभग 100 उम्मीदवार दावेदारों का ना, नाम जो है कांग्रेस पार्टी फाइनल कर देगी। लेकिन क्या BJP में असहजता की स्थिति टिकट बंटवारे को लेकर भी है, यह भी अपने आप में एक बड़ा सवाल, क्योंकि 27 अगस्त को सेंट्रल इलेक्शन कमीशन कमेटी की BJP की बैठक होनी थी, वो रद्द कर दी गई। उसके पीछे की वजह यह बताई जा रही है, सियासी पंडित ये मानते हैं कि BJP अगर अभी टिकटों का ऐलान कर देती है, उम्मीदवारों के नाम फाइनल कर देती है, तो जिन जिन लोगों के नेताओं के टिकट कटेंगे वो परिवर्तन यात्रा से और पार्टी के कार्यक्रमों से दूरी बना सकते हैं। परिवर्तन यात्रा के सफल होने पर एक बड़ा ग्रहण लग सकता है। ऐसे में वो गुटबाजी और खींचतान तो है, अब टिकट वितरण की इसी खींचतान को लेकर, इस खींचतान वाली चुनौती से BJP कैसे पार पा पाएगी rajasthan में, यह भी अपने आप में एक बड़ा सवाल। और इन्हीं सवालों के साथ INSIDE STORY में आज इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। आप भी इन पूरे मामलों पर rajasthan की राजनीतिक घटनाक्रम पर कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है। और rajasthan से जुड़ी और भी तमाम खबरों को सबसे पहले जानने के लिए आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। TV9 Rajasthan, नमस्कार।